हेलो, मेरा नाम रानी डेहरिया है, मैं एक नर्सिंग सुडेंट हूँ और कस्तुर्बा नर्सिंग कॉलेज में पढ़ती हूँ ये कैम्प की जब शुरुवात की गई, उसकी फर्स बैच में मैं थी और मुझे सी कई लड़किया भी थी ये कैम्प सच में बहुत अच्छा है, बहुत इंट्रेस्टिंग है, मैंने तो इसमें बहुत इंजाए किया और कई नही नही चीज़े सिखी, ये कैम्प में हमें कई सारी चीज़े सिखाई गई, जैसे की योगा, जो आज भी मैं करती हूँ तो ताइम मैनेजमेंट, मनी मैनेजमेंट, इमोशनल मैनेजमेंट, सर्फ डिफेंस, साइबर क्राइम, सोशल मीडिया, महंदी, पारलर, आर्ट & क्राफ्ट, इसी कई सारे चीज़े हमने यहां पर सिखी, जो हमारे आज भी काम आ रही है, जैसे की जैसे कुछ भी प्रॉब्लम होती है मेरे साथ, और मुझे लगता है कि यह बहुत डिफिकल्ट है, होगा की नहीं होगा मुझसे, तो मैं जस आँख बंद करती हूँ और सोचती हूँ कि मैम ने हमें क्या सिखाया था, तो तभी माइंड मैंसे क्लिक होता है कि हाँ, प्रॉब्लम है, दरना ने, जो होगा देखा जाएगा बस अपना तुम 100% परफॉर्म करो, हो जाएगा सब, और जब भी मेरा शडूल बहुत बीजी रहता है कि मुझे लगत फिर उसके वज़े से एक टाइंटेवल बनाती हूँ और उसे पूरे काम को कर लेती हूँ, और तो वहाँ पर हमें आर्ट और क्राफ्स लिकाया गया, वो मेरे आज भी काम आता है, जैसे कॉलेज में मेरे कुछ भी अक्टिविटीज वगर होती है, तो उसमें मैं उसे इस कैम्ट में मैंने बहुत कुछ सिखा, बहुत ने सारे दोस्त भी बनाये, बहुत मज़ा भी किया, और कई सारे चीजे भी सीखी, और यह जो कैम्ट हुआ था, यहां पर कई बड़ी-बड़ी परस्नालिटीज आती थी, कई लोग आते थे, वो अपने जीवन के बारे में बताते थे, कि हमने हमारे जर्नी एक छोटे से घर से शुरुवात की थी, और आज हम कहां है, तो वो जब बताते थे, उन्हें सुनकर ऐसा लगता था हमें, कि हाँ, हम भी कुछ कर सकते हैं अपने जीवन में, बस हम यह सूशते थे, कि यार हम गरीब है, कैसा करेंगे, होग होगा या नहीं होगा हम से, खुद पर भरोसा भी नहीं करते थे, लेकिन ये कैम्प होने के बाद, उन लोगों से मिलने के बाद,